जापानी बॉबटेल एक खूबसुरत दिखावट और एक अनूठा इतिहास वाली बिल्ली भ्रीड है जापानी बॉबटेल जैसा की नाम से पता चलता है उसकी मूल कहानी जापान से है जिसका इतिहास प्राचीन समय से शुरू होता है विशेशकर हेयान काल से इन बिल्लियों ने अकसर जापान की पारम पर एक कला और संस्कृती में प्रकट होने का सामर्थ्य दिखाया है जिससे वे कुछ समय पर जापान के राश्ट्रिय प्रतीक के रूप में भी माने जाते हैं उनकी सबसे प्रमुख विशेशता में से एक बॉबटेल है जिसमें छोटी और अकसर घुटन बेंट की जाने वाली पूंच होती है पूंच की आखरिते व्यक्ती के अनुसार भिन हो सकती है लेकिन सामान्यता एक खरगोश की पूंच की तरह वर्नित की जाती है इस पूंच की विशेशता ये दिखाती है कि बॉबटेल बिल्लियों के बीच विविधता है हर एक बिल्ली का अपनी अपनी अनुकी पूंच होती है शारीरिक आकार की बात करें तो वे मानसल और लचीले बने होते हैं, माध्यम आकार के होते हैं और त्रिकोनाकार चेहरा होता है, बड़े खड़े हुए कान और बादामी आकार की आँखें होती हैं उनकी पैल्ट कई लंबाई, रंग और पैटन में होती है। लेकिन सफेद पैल्ट पर कैलिको पैटन के साथ बॉबटल सबसे प्रसिद होते हैं। जापानी बॉबटल की व्यक्तित्व बिलकुल गतिशील और सामाजिक होती है। वे जिग्यासु होते हैं और अपने परिवार के संबंध को महत्वपूर्ण मानते हैं। वे खिलोनों से खुश होते हैं और खिलोनों के साथ बातचीत करने में आनंद लेते हैं। अक्सर अपनी बुद्धिमत्ता का प्रदर्शन करते हैं। उनमें कुछ कुट्टे के जैसी गुंड़ी होते हैं, जैसे की वफादारी और अपने मालिक के प्रती प्यार, इसलिए वे परिवारी मिलनसर विरासती के तौर पर महान साथी बनते हैं। बच्चों और अन्य पालतू जानवरों के साथ भी अच्छे से समझाते हैं। स्वास्थय के मामले में, जापानी बॉबटेल आमतोर पर स्वस्थ प्रजाती मानी जाती है। हाला कि, उनकी पूंच के आकार के साथ संबंधित आनुवानशिक बीमारियों के संभावना का ध्यान देना महत्वपूर्ण है। क्योंकि पूंच की स्वास्थय में विविधता हो सकती है। उनकी स्वास्थय की देखफाल के लिए नियमित चिकित सकीय परीक्षन और स्वास्थय प्रबंधन महत्वपूर्ण है। जापानी बॉबटेल जापानी परंपरा और संस्कृती के साथ गहरी, जुड़ा हुआ ब्रीड है। उनकी अद्भुत दिखावत और मनोबल व्यक्तित्व के कारण लोगों के दिलों में बड़ी जगह बना लिया है। उनकी मोहक दिखावत और धन्य इतिहास के साथ जापानी बॉबटेल को बिल्ली प्रेमियों के लिए विशेश स्थान है।